नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त बजरंग प्रजापति एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूं एक और ऐतिहासिक किस्सा लेकर। आज हम बात करेंगे भारत के 10 सबसे प्रसिद्ध किलों के बारे में। कौन कौन सा किला है और यह भारत के किस किस हिस्से में स्थित है। उससे पहले आप हमारे चैनल Shabdbaan को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और हमें अगली वीडियो किस टॉपिक पर बनानी चाहिए उस पर भी आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं भारत के उन 10 किलों की ओर जो भारत के सबसे प्रसिद्ध किले हैं। नंबर 1, कुंभलगढ़ किला, राजस्थान। राजस्थान के राजसमंद में स्थित कुंभलगढ़ फोर्ट का निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया था। इस किले की दो खास विशेषताएं हैं। पहले, इस किले की दीवार विश्व की दूसरी सबसे बड़ी दीवार है जो कि 36 किलोमीटर लंबी है तथा 15 फीट चौड़ी है। इतनी चौड़ी कि इस पर एक साथ 5 घोड़े दौड़ सकते हैं। दूसरी, इस दुर्ग के अंदर 360 से ज्यादा मंदिर हैं, जिनमें से 300 प्राचीन जैन मंदिर, बाकी हिंदू मंदिर हैं। यह एक अभेद्य किला है जिसे दुश्मन कभी अपने बल पर नहीं जीत पाया। इस किले में ऊंचे स्थान पर महल, मंदिर व आवासीय इमारतें बनाई गई और समतल भूमि का उपयोग कृषि कार्य के लिए किया गया। वही ढलान वाले भागों का उपयोग जलाशय के लेकर इस दुर्ग को यथासंभव स्वावलंबी बनाया गया। नंबर 2, मेहरानगढ़ किला, राजस्थान। मेहरानगढ़ किला राजस्थान के जोधपुर शहर में स्थित है। यह 500 साल से भी ज्यादा पुराना है और सबसे बड़ा किला है। यह किला काफी ऊंचाई पर स्थित है। इसे राव जोधा द्वारा बनवाया गया था। इस किले में 7 दरवाजे हैं। प्रत्येक दरवाजे राजा के किसी युद्ध में जीतने पर स्मारक के रूप में बनवाए गए थे। इस किले में जयपाल गेट राजा मानसिंह ने बनवाया था। किले के अंदर मोती महल, शीश महल जैसे भवनों को बहुत ही खूबसूरती से सजाया गया है। चामुंडा देवी का मंदिर और म्यूजियम इस किले के अंदर ही है। इस किले का म्यूजियम राजस्थान का सबसे अच्छा म्यूजियम माना जाता है। नंबर 3, जैसलमेर किला, राजस्थान। यह दुनिया के सबसे बड़े किलों में से एक है और राजस्थान में स्थित है। इसे रावल जसवाल ने बनवाया था। थार रेगिस्तान के बीचों बीच इस किले को बनवाया गया था। जैसलमेर किले को सोनार किले के नाम से भी जाना जाता है। सुनहरा किला शहर से 76 किलोमीटर दूर त्रिकुटा पहाड़ी पर त्रिकोणाकार में बनाया गया है। इस किले को भारत का दूसरा सबसे पुराना किला माना जाता है। किले में सबसे ज्यादा आकर्षक जैन मंदिर, रॉयल पैलेस और बड़े दरवाजे हैं। जैसलमेर रेगिस्तान का शहर है जो त्रिकुटा पहाड़ी, हवेलियों और झीलों के लिए प्रसिद्ध है।
नंबर 4, चित्तौड़गढ़ किला, राजस्थान। चित्तौड़गढ़ को किलों का शहर कहा जाता है। यहाँ पर आपको भारत के सबसे पुराने और आकर्षक किले देखने को मिलेंगे। उन्हीं किलों में से एक चित्तौड़ का किला है। यह किला बैराच नदी के किनारे बनाया गया है। नदी के किनारे स्थित होने के कारण इसे पानी का किला भी कहा जाता है, क्योंकि इस किले में 84 पानी की जगह हैं, जिनमें से 24 आज के समय में सही सलामत हैं। यह किला महाराणा प्रताप की बहादुरी की गवाही देता है। राजस्थान में राजपूत त्योहार मनाया जाता है, जिसे जौहर मेला नाम से जाना जाता है। चित्तौड़गढ़ के किले में दो प्रसिद्ध जलाशय हैं, जो विजय स्तंभ और राणा कुंभा के नाम से प्रसिद्ध हैं। इस किले के अलावा यहाँ पर आपको अंबर किला, जयगढ़ किला और तारागढ़ किला देखने को मिलेंगे और देश विदेश से लोग इन्हें देखने के लिए आते हैं। नंबर 5, लाल किला, दिल्ली। भारत का सबसे आकर्षक और प्रसिद्ध किलों में लाल किले का नाम आता है। यह किला दिल्ली में मौजूद है। इसे मुगल शासक शाहजहां ने बनवाया था। इस किले की दीवारें लाल पत्थर की हैं। यही वजह कि इसे लाल किले का नाम दिया गया है। इस किले के अंदर देखने लायक कई चीजें हैं। मोती मस्जिद, दीवाने आम और दीवाने खास देखने के लिए काफी लोग रोज आते हैं। यह किला यमुना नदी के किनारे है। इस किले में आपको पुरातात्विक म्यूजियम और युद्ध से जुड़ी जानकारी देने वाला म्यूजियम भी बनाया गया है। यह भारत के सबसे महत्वपूर्ण धरोहरों में से एक है, जहां से देश के प्रधानमंत्री देश के लोगों को संदेश देते हैं और स्वतंत्रता दिवस पर झंडा फहराते हैं। नंबर 6, लाल किला, आगरा। उत्तर प्रदेश के ताजमहल से 2 किलोमीटर की दूरी पर लाल किला बनवाया गया है। इस किले को सिकंदर लोधी ने आगरा में रहने के लिए बनवाया था। इस किले को यूनेस्को विरासत में दर्जा हासिल है। यह यमुना नदी के किनारे बनाया गया है। उत्तर प्रदेश के बेस्ट टूरिस्ट प्लेस में आगरा का यह लाल किला आता है। इस किले के अलावा झांसी किला भी अपनी कलाकारी के लिए फेमस है। झांसी का किला महारानी लक्ष्मीबाई का किला है। यूपी में लाल किले के बाद दूसरा प्रसिद्ध किला है। नंबर 7, ग्वालियर किला, मध्य प्रदेश। ग्वालियर का किला राणा मानसिंह तोमर ने मध्य प्रदेश में बनवाया था। यह किला ऐतिहासिक स्मारकों में से एक है। इस किले के आकर्षण का केंद्र सास बहू मंदिर और गुजरी महल है। इसमें मंदिर और म्यूजियम भी है। यह राजसी स्मारक भारत के सबसे बड़े किलों में से एक है। इस किले के महत्व को याद रखने के लिए इस पर डाक टिकट भी जारी किया गया है। यह मध्य प्रदेश के सबसे पसंदीदा टूरिस्ट प्लेसों में से एक है।
नंबर 8, गोलकोंडा किला, हैदराबाद। आंध्र प्रदेश के हैदराबाद शहर में गोलकोंडा किला काकतीय राजाओं ने बनवाया था। यह किला अपने समृद्ध इतिहास और राजसी भव्य संरचना के लिए जाना जाता है। गोलकुंडा कोल्लूर झील के पास हीरे की खान के लिए प्रसिद्ध है। इस किले को हैदराबाद के 7 आश्चर्य के रूप में जाना जाता है। इस किले के अलावा यहां पर आपको चार मीनार, बिरला मंदिर, Ramoji film city, Hussain Sagar, Salarganj museum और मक्का मस्जिद जैसी कई दर्शनीय जगह देखने को मिलेंगी। नंबर 9, कांगड़ा किला, हिमाचल। हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा घाटी में बाणगंगा और माझी नदियों के संगम पर कांगड़ा के शाही परिवार ने इस किले का निर्माण किया था। यह किला दुनिया के सबसे पुराने किलों में से एक है। यह हिमालय का सबसे बड़ा किला और भारत का सबसे पुराना किला है। इस किले में ब्रजेश्वरी मंदिर है जिसका काफी महत्व है। किलों और मंदिरों के अलावा हिमाचल अपनी खूबसूरती के लिए भी प्रसिद्ध है। कांगड़ा शहर की खूबसूरती देखने के लिए आप सड़क रास्ते से यात्रा कर सकते हैं। हिमाचल की काफी सारी इमारतें धर्मशाला के पास भी हैं। नंबर 10, पन्हाला किला, महाराष्ट्र। सह्याद्री पर्वत में इस किले को बनाया गया है। यह किला मराठा शासकों की याद दिलाता है। महाराष्ट्र में ज्यादातर किले शिवाजी के समय में ही बनाए गए थे। शिवाजी महाराज महाराष्ट्र के सबसे प्रसिद्ध लड़ाकों और किलों के निर्माण के लिए जाने जाते हैं। महाराष्ट्र के पुंडार किला, बहादुरगढ़ किला, अहमदगढ़ किला और रतनगढ़ किले में आप ट्रैकिंग भी कर सकते हैं। ये किले ट्रैकिंग के लिए बेहद प्रसिद्ध हैं। महाराष्ट्र का Murud janjira किला खूबसूरत बीच के लिए प्रसिद्ध है। तो दोस्तों, ये थे भारत के 10 सबसे प्रसिद्ध किले जिन्हें देखने आपको जरूर जाना चाहिए, क्योंकि यह भारत की ऐतिहासिक विरासत है। इसको जाने बिना आप भारत को नहीं जान सकते। तो दोस्तों, हमारा आज का यह अंक आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे ही अन्य किस्सों के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। एक बार फिर आपसे मुलाकात होगी एक और ऐसे ही दिलचस्प किस्से के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।